हर्दा पटा का फैक्टरी में ब्लास्ट के करीब अठाए इस गंटे बात रैस्क्य ऑप्रेशन पूरा कर लिया गया चीक पोकारों के आवाज ने पूरे देश को हिला दिया था अटना स्थल पर अगले दिन तक आँख सुलगती रही सिये मोहन यादाव से लेकर आला अधिकारी मंगलवार को हर्दा पहुँचे उन्हें मरत को और घायलों के परिजनों के गुसे का सामना भी करना पड़ा आईए हास्से वाले दिन से लेकर अब तक क्या क्या हुआ आपको विस्तार से बताते हैं मंगलवार सुबह करीब साड़े ग्यारा बचे प्लास्ट हुआ हास्से के बाद पूरे शहर में हडकम मच गया था सड़क पर चनले वाले लोगों पर मलबे गिनने लगे थे हास्से की जानकारी मिलने के बाद अतकाल अधिकारी मौके पर पहुँचे फायर विग्रेड की कई गाड़ियों को भीजा गया था पोपाल में सीम मोहन यादव ने उच्छे स्तरीय बैठक भी बुलाई थी मंतरी उद्यपरताप राओ को मौके पर भेजा गया घायलों को अस्पताल भेजा गया और गंबीर रूप से घायलों को पोपाल और इंदोर भेजा गया हासे के शिकार लोगों के लिए केंद्र और राजी सरकार ने मुआवजे का एलान किया मंगलवार रात में राजगर से तीनों आरुपियों कूप पकड़ा गया प्यक्री मालिक राजे शक्रवाल उसका भाई सोमेश और संयोगी रफीक को भी किरफतार कर लिया गया गुदवार दोपैर तीन बजी मुखी मंतरी मोहन यादव हर्दा पहुँचे मोहन यादव ने घायलों से मुलाकात की और घटना स्थल का जायजा लिया इसके बाद कोट ने राजेश और रफीक को जेल भेज दिया और सोमेश को पुलिस रिमान पर आपको बता दे कि तीन साल पहले भी ऐसा ही ब्लास्ट हो चुका था दो किलोमेटर दूर दूसरी फेक्टरी का भी खुलासा हुआ दूसरी फेक्टरी को लेकर भी अब सवाल उठने लगे है अब तक 11 लोगी मौत और 200 से ज़्यादा लोग घायल हो चुके है म्रतकों के परिवार से मोहन यादव ने मुलाकात की हासर के करीब 31 गंटे बाद S.P. संजीब कुमार को पत से हटा दिया गया विरो रिपोर्ट, M.P. तक कर दो कर दो कर दो